अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स, I hope कि लास्ट लेक्चर आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं फार्माकोलॉजी सेकेंड ईयर का टॉपिक CNS Stimulants में हेलुसिनोजेंस को। हम लोग CNS Stimulants के अंदर ऑलरेडी कोकेन और निकोटीन लास्ट लेक्चर्स में पढ़ चुके हैं। आप लोग फार्माकोलॉजी की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं हेलुसिनोजेंस को। हेलुसिनोजेंस के बारे में पहले इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग इसकी फार्माकोलॉजी लिखेंगे। आप लोग कहते हो हेलुसिनोजेंस जो हैं ये CNS स्टिमुलेंट के तौर पर इस्तेमाल होते हैं और ये एक ऐसा लफ्ज़ है जो कि ड्राइव किया गया है फ्रॉम लैटिन वर्ड, यानी कि ये लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है एलुसिनार, इससे ये ड्राइव किया गया है, जिसका मतलब क्या था, वेंडर इन माइंड, यानी कि तखय्युलात किरदार या फिर तखय्युलात गुफ्तगू करना, ठीक है, यानी कि एक ऐसे इंसान से बातें करना जो कि वहाँ पर असल में मौजूद ही नहीं है, right. Hallucinogens are natural and synthetic substances, ये कुदरती भी होती हैं और मसनूई भी होती हैं, और इनको खाने पर ये एक मीन वाफ मीन सही तौर पर ये क्या करती हैं, एक इंसान के होशो हवास जो कॉन्शियसनेस है उसके लेवल को ये तब्दील कर देते हैं। ये एक तरह से CNS स्टिमुलेंट के तौर पर इस्तेमाल की जाती हैं, लेकिन अगर इसका गलत इस्तेमाल किया जाए या ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल कर लिया जाए तो ये क्या करती हैं, CNS को ये डिप्रेशन में लेकर जाती हैं, या फिर आप लोग कहते हो हेलुसिनो हेलुसिनेशंस पैदा करने लग जाती है। ये हेलुसिनेशंस क्या होते हैं, हेलुसिनेशंस यानी कि हेलुसिनेशंस हेलुसिनेशंस क्या होती हैं, यानी कि एक ऐसी एक ऐसी कंडीशन जिसके अंदर इंसान ख़यालाती गुफ्तगू करना स्टार्ट कर देता है, यानी कि अपने ही ख़याल में वो I mean एक ख़यालाती किरदार बनाकर और उसके साथ बातें करना स्टार्ट कर देता है, या उसको आवाज़ें सुनाई देना स्टार्ट हो जाती हैं, या फिर आप लोग कहते हो कि एक सडन रिफ्लेक्स पैदा करता है, लाइक अगर उसको किसी ने भी हाथ उसके तरफ बढ़ाया ही था और वो इस तरह से उसको लगे कि जैसे वो मुझे मारना चाह रहा था, तो मीन फ़ौरन से रिफ्लेक्स उसकी तरफ मतलब कि रिस्पॉन्स पैदा करना, ठीक है। Hallucinogens are also known as cartoon acid, magic mushroom, microdot, California sunshine और साइलोसाइबिन, राइट। इसके अंदर हेलुसिनोजेंस के अंदर आप लोगों के पास जो ड्रग है जो आप लोगों ने स्टडी करनी है, it will be lysergic acid diethylamide यानी कि एलएसडी। एलएसडी जो कि एक हेलुसिनोजन है, ठीक है, and it is obtained naturally from ergot, और ये अर्गट से हासिल की जाती है, and also known as street drug, और इसको स्ट्रीट ड्रग का भी नाम दिया जाता है, यानी कि ये आपकी वो नशावर अद्वियात हैं जो कि आपको आम गलियों में आसानी के साथ मिल जाती हैं, राइट। अब स्टार्ट करते हैं लाइसर्जिक एसिड डायथाइलामाइड एलएसडी को। इसके अंदर आप लोग बासानी इसका इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं that it is a hallucinogen drug, कि ये एक हेलुसिनोजन ड्रग है, ठीक हो गया। और इसके साथ साथ ये कि it is a एड्रीनर्जिक एगोनिस्ट, ठीक है, it is a adrenergic agonistic drug या सिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग। अब अगर आप लोगों को याद आ जाए कि ये सिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग है तो I hope so कि आप लोग इसको बहुत आसानी से और बहुत मीन बहुत कुछ इसके बारे में लिख सकते हो अगर आप लोगों ने सिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग्स पढ़ी हुई है, ठीक है, जो कि हम लोगों ने स्टार्ट में पढ़ी थी सिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग्स को, ठीक हो गया। आप लोग कहते हो इसके बाद कि फार्माकोकाइनेटिक्स, सबसे पहले पहले फार्माकोकाइनेटिक्स इसका इजी है, एब्जॉर्ब्ड ओरली होता है या इनहेलेशन, जैसे कि हमारे पीछे वाली भी जितनी भी सी एन एस स्टिमुलेंट थी, कोकेन था या निकोटीन थी, आप लोग उसे इनहेल करके भी लेते हो और ओरली भी ले सकते हो। इसको आप लोग, अ, ओरली लेते हो और इनहेलेशन के थ्रू लेते हो। फिर well distributed in drug, well distributed drug या फिर आप कहते हो well distributed in body, right, यानी कि आपके बॉडी के अंदर बहुत आसानी से तेज़ी से फैल जाती है, metabolised in liver and eliminated through urine, ठीक हो गया। अब फार्माकोडायनेमिक्स में आप लोग सबसे पहले पहले बात करते हो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन में आप लोग कहते हो this drug have serotonin agonist activity, यानी कि ये क्या करेगा, ये सीरोटोनिन के लेवल को बढ़ाएगा। So it is increases, so it increases a level of serotonin and when its level increases, और जब इसकी मिकदार बढ़ जाती है तो सिंपैथेटिक एक्टिविटी इज इंक्रीज। आप लोगों को आइडिया है कि हमारे पास एड्रीनर्जिक या सिंपैथेटिक जो हमारे पास न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं उनके अंदर एपिनेफ्रिन, नॉरएपिनेफ्रिन और इसके साथ साथ डोपामिन, सेरोटोनिन भी आता है, ठीक है। और इनके अंदर हमारे जो एलएसडी है वो सीरोटोनिन को, इन सेरोटोनिन के लेवल को बढ़ा रहा है। और सेरोटोनिन का मेजर जो मतलब काम होता है वो क्या होता है कि बिहेवियर को कंट्रोल करना, सेंसेस को कंट्रोल करना, यानी कि बर्ताव को, और जो हमारे हिस्स होती हैं उनको सेंसेस को, अ, कंट्रोल करना, या मूड को, यानी कि हमारे जो मूड होते हैं, मूड स्विंग्स होते हैं उनको, और फिर थिंकिंग कैपेबिलिटी या थिंकिंग कैपेसिटी, यानी कि सोचने की जो सकत है उसको ये कंट्रोल करके रखता है, राइट। अब अगर हम ये क्या करेगा, अगर ये उसके अंदर हमारे जो साइनेप्टिक स्पेस है उसके अंदर अगर ये सेरोटोनिन के लेवल को बढ़ा देगा, ठीक है, तो क्या होगा, हमारी सिंपैथेटिक एक्टिविटी भी बढ़ जाएगी। अब इफेक्ट्स ऑन द बॉडी की बात करते हो तो आप लोगों को आइडिया है कि ये सिम्पैथोमाइमेटिक ड्रग है। सिम्पैथोमाइमेटिक यानी कि ऐसी ड्रग जो कि हमारे सिंपैथेटिक सिस्टम को मिमिक कर रही है, सिंपैथेटिक सिस्टम को मिमिक कर रही है। सिंपैथेटिक सिस्टम हमारा कौन सा होता है, फाइट एंड फ्लाइट मोड हो गया, ठीक है, फाइट एंड फ्लाइट मोड। अब आप लोगों को माइंड में आ जाना चाहिए कि हमारा वो सिस्टम जो कि गुस्से में या मीन बहुत ज़्यादा जैसे लड़ाई के वक्त हमारा एक्टिव हुआ हुआ होता है, जागते में जो एक्टिव हुआ हुआ होता है, तो वो हमारा सिंपैथेटिक सिस्टम होता है और ये उसी को ही मिमिक कर रही है। तो अब आप लोग क्या करोगे, आप लोग वो सारे के सारे इफेक्ट्स लिख दो जो कि हमारे फाइट और फ्लाइट मोड में एक्टिव हुए हुए होते हैं। लाइक हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ होता है, ब्रीथिंग हमारी स्लो होती है, जबकि हार्ट रेट हमारा इंक्रीज होता है, यानी कि वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन हो रही है बीपी मतलब ब्लड वेसल्स की, और हमारे जो के जो हमारे हार्ट वेसल्स हैं, ठीक है, तो उनकी उन, उनकी क्या होगी कि हमारी बढ़ जाएंगी और वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन हुई हुई होती है उनकी, जबकि जो हमारे ब्रोंक्यूल्स हैं वो हमारे डायलेट हुए हुए होते हैं, जिसकी वजह से ब्रीदिंग रेट स्लो हो जाता है। बॉडी टेम्परेचर हमारा इंक्रीज हो जाता है, जैसे कि कोकेन में हो जाता है। ट्रेमर्स होते हैं, यानी कि कपकपाहट पैदा हो जाते हैं, कपकपाना स्टार्ट कर देती है बॉडी। एपिटाइट, भूख लगती है, किस लिए भूख लगती है? क्योंकि हमारे ये सिंपैथेटिक सिस्टम एक्शन ऑन हुआ हुआ है ना, तो आप लोग कहते हो कि उस सिस्टम में जब हमें हम लोग गुस्से की हालत में होते हैं तो हमारे जो सिक्रीशंस हैं वो वो भी मतलब कि हमारे सॉरी जो हमारी एपेटाइट है वो डिक्रीज़ हो जाती है, क्योंकि जब हम लोग गुस्से की हालत में होते हैं तो उस टाइम पर हमें जब परेशानी हो या गुस्सा हो तो उस टाइम पर हम हम लोगों को भूख नहीं लग रही होती, हमारी गैस्ट्रिक मोटिलिटी डिक्रीज़ होती है और इसी इसी तरह से हमारी जो जीआईटी के एंजाइम्स की सिक्रीशंस हैं वो भी कम हो जाती हैं। एंजाइम्स की जो सिक्रीशंस हैं, ठीक है, सिक्रीशंस हैं वो भी हमारी डिक्रीज हो जाते हैं, कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमें भूख नहीं लग रही होती। फिर प्यूपल्स की बात करते हैं तो प्यूपलरी डायलेशन हो जाती है। प्यूपलरी डायलेशन जिसे आप लोग मेड्रियासिस का नाम देते हो। अब ये सारे के सारे हो जाते हैं उसके इफेक्ट्स। हम लोग इस्तेमाल किस लिए करते हैं अब हम लोग उसको देखेंगे, ठीक है। आप लोग याद रखो ये सारे के सारे इफेक्ट्स हैं और हम लोग अब क्या पढ़ने लगे हैं यूजेस के, हम लोग किस किस बीमारी के लिए उसको इस्तेमाल करते हैं, हम तरजीह किस बीमारी के इस्तेमाल में देंगे उसे। It stimulate the CNS as it provides pleasant changes in mood and behaviour. हम लोग सीएनएस को तहरीक देने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, स्टिमुलेट करने के लिए। क्यों? क्योंकि मुहैया करता है खुशगवार तब्दीलियाँ, ठीक है, हमारे बर्ताव में, मूड एंड बिहेवियर के अंदर ये खुशगवार तब्दीलियाँ पैदा करता है। कैसे? ये हमारे सीएनएस को स्टिमुलेट कर देता है। लेकिन याद रहे अगर तो हम लोग इसको ज़रूरत से ज़्यादा लेने लग जाएं या इसका गलत इस्तेमाल करते हैं तो ये क्या करता है, ये हेलुसिनेशंस पैदा करना स्टार्ट कर देता है। As for example adverse effects में आप आ जाओ, गैर ज़रूरी गैर ज़रूरी जो हमारे मीन जो हमारे असरात हैं उसमें क्या आएंगे, हाइपर रिफ्लेक्सिया यानी कि फ़ौरन से रद्द अमल देना, यानी कि तेज़ कर देना अपना रद्द अमल, यानी कि रेस्पॉन्स देना। कैसे? टैक्टाइल रेस्पॉन्स होता है, यानी कि आपका रद्द अमल जो होता है वो फ़ौरन से ज़ाहिर होता है। अभी आपकी तरफ किसी ने उंगली ही बढ़ाई और आपने फ़ौरन से उसको झटक दिया, राइट। आप लोग कहते हैं दूसरा नोजिया हो जाता है, वेट लॉस होता है क्योंकि आप लोगों को बहुत ज़्यादा इसमें भूख लगना स्टार्ट हो जाती है, आपकी एनर्जी यूटिलाइज होती है और बॉडी जो होती है वो लीन हो जाती है, कमज़ोर हो जाती है, वेट लॉस हो जाता है, मस्कुलर वीकनेस, पट्ठों में कमज़ोरी हो जाती है, एडिक्शन।
इसकी साइकोलॉजिकली होती है, नॉट फिजिकली, फिजिकली नहीं होती, सिर्फ साइकोलॉजिकली होती है, यानी कि आपका जहन उस चीज़ को मांग रहा होता है लेकिन आपकी बॉडी नीड नहीं होती। Means just your mind want more drug, however your body don't like, जैसा कि टी है, ठीक है, जैसा कि चाय होती है, चाय की ज़रूरत पड़ती होती है, आपकी बॉडी नीड नहीं है या आपकी सिर्फ और सिर्फ साइकोलॉजिकल नीड है, यानी कि आपका दिमाग इस चीज़ का मांग रहा होता है लेकिन आपकी बॉडी को इसकी ज़रूरत नहीं होती, राइट। आज की ड्रग हमारी यहीं तक ही। नेक्स्ट टाइम हम लोग इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे। आई होप कि आप लोगों को लाइसर्जिक एसिड डाइथाइलामाइड अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आप लोगों को समझ में आया है then kindly like this video, और अगर तो आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।